हाँ फ्रेंड्स, तो अपन इस फ़ाइल में देखेंगे एन, एन से चार है टोटल, ठीक है, एन से टोटल चार आएँगी। अपन एक बार देख लो, मैं आपको जूम करके एन दिखा दूँ पहले एक बार, ये देख लो, ले लो फ़ोटो इसकी, खचक आ जाओ। तो सबसे पहले अपन जैसे देखते हैं एन में नारायणी माता अपने अलवर में, फिर नकटी, न कटी नारायणी आ गया, न अनुनासिक, फिर ये ट है, ठीक है, न टी नकटी, और फिर नीमच माता उदयपुर में, तो नारायणी नकटी, ठीक है, नीमच और नागणेची माता, नागणेची माता। तो नागणेची माता अपन देख चुके हैं, राठौड़ जो शासक हैं उनकी कुल देवी, ठीक है। तो अपन ने देखा था नागणेची माता की मूर्ति कौन लेके आया, दुवड़, देखा था अपन ने सारा। चलो मैं बता दूँगा जब उसको देखेंगे तो। आ जाओ, नागणेची है, है ना, <laughs> मतलब मन तो बहुत करता है चीजों को बताने का, जैसे भाई दुवड़ है, चक्रेश्वरी कर्नाटका है, यहाँ लाए नागणा गाँव बाड़मेर, लेकिन फिर स्टूडेंट सर पता है ना हमें, क्यों रिवीजन कराते हो बार बार, तो बोर हो जाते हैं सर ज्यादा। चलो खैर कोई बात नहीं। तो नागणेची, नागणेची माता, नकटी माता और नीमच माता, ये तीन नई है एन में जिनको अपन देखते हैं। आओ आ जाओ, नारायणी देवी, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट आता है, इसका क्वेश्चन बहुत आते हैं इसके सुमिलित करने में। तो सबसे पहले अपन मंदिर देखते हैं, इनकी बरवा डूंगरी है अलवर में, नारायणी बरवा डूंगरी, ठीक है। ये कुल देवी है किनकी, नाइयों की, ठीक है। ये ये क्वेश्चन है, एक तो इनका मंदिर कहाँ है, कुल देवी किनकी है और मेला कब बढ़ता है, तो नाइयों की। तो नाइयों को जैसे अपन नाई जो होता है ना इंग्लिश में उसको बोलते हैं अपन बार्बर, ठीक है ना, बार्बर, बार्बर। मोची जो होता है उसको कोबलर बोलते हैं, C O B L E R cobbler, और बाल जो काटता नाई उसको बार्बर बोलते हैं। तो बी से बार्बर और या बी से बाल, है ना, बार्बर को अपन ऐसे भी बनाना सकते हैं, बी से बार्बर और बी से बाल, बाल जो काटता है वो बार्बर, ठीक है। तो बी से बाल और बी से क्या आ रहा है, बरवा डूंगरी, ऐसे। तो किनकी, बी से बाल, बी से बरवा डूंगरी पे किसका मंदिर है, नाइयों की कुलदेवी, बिल्कुल, कौन, नारायणी माता। तो न से नाई और न से नारायणी माता। देखो कितना कुछ ऑलरेडी सेट कर रखा है बंसी वाले ने अपने लिए, लेकिन नहीं, मैं तो उस सेट को नहीं मानूँगा, जो सेटिंग कर रखी है उसको नहीं मानूँगा, और मैं तो खुद करूँगा मेरे हिसाब से, कर लो तो क्या दिक्कत है, मुझे तो कोई आपत्ति नहीं है। मुझे बता दो नारायणी माता किनकी कुलदेवी, वेरी गुड, नाइयों की। मंदिर कहाँ, बैरवा डूंगरी, बरवा डूंगरी, ऐसे क्लू, ठीक है। फिर मंदिर कालीन, ये जो मंदिर है ये किन, कब का कालीन है, गुजर प्रतिहार कालीन है। तो गुजर प्रतिहारों के जैसे बताओ जो कालीन मंदिर होगा वो कौन सा होगा, महामारू शैली, याद हो जानी चाहिए अब तो, ये कितनी बार रिवीजन करा दिया, महामारू है, महामारू, ढोला मारू नहीं है, महामारू, ठीक है ना। ये ऐसे अपन को ध्यान रखना, बरवा डूंगरी, नारायणी माता, नाइयों की कुलदेवी, और मेला कब देख लो अब वही बहस है, बैसे बाल, बैसे बारबर, बैसे बरवा डोंगरी, नैसे नाई, नैसे नारायणी माता और मंदिर और मेला बैसाख शुक्ल ग्यारह B S eleven B S ग्यारह। देख लो कितने बी आ गए इसमें। बैसाख शुक्ल एकादशी ग्यारह, है ना? बैसाख महीना आता चैत बैसाख दूसरा महीना साल का, बैसाख शुक्ल ग्यारह, ऐसे। ठीक है, एकादशी, पूनम नहीं, एकादशी ग्यारह। तो ऐसे था। तो अपन ने ये सारा नारायणी माता के देखा, नाई कुलदेवी, बरवा डूंगरी, अलवर अलवर, जिला याद रखना, अलवर अलवर अलवर, वर वर, है ना? ये नाइयों की कुलदेवी मंदिर, बरवा डूंगरी, बारबर और मेला भरता है बैसाख पूर्णिमा। ठीक है, ये हो गया, है ना? आप तो रिवीजन करो बार बार इसमें मैं और क्या बताऊँ। फिर नेक्स्ट देखते हैं अपन नकटी माता, नकटी नकटी माता नकटी माता अपने भवानीपुरा जयपुर के अंदर ये मंदिर मिलता है अपने को। ठीक है, भवानीपुरा जयपुर। और मंदिर ये भी कैसा है, गुजर प्रतिहार कालीन, ये अपने जोबनेर साइड में मंदिर है, ये जोबनेर थोड़ा आगे, भवानीपुरा। और प्रतिहारकालीन मंदिर है तो शैली कैसी होगी, महामारू शैली, ये ध्यान रखना है। फिर नीमच माता का मंदिर अपन देखते हैं। नीमच माता का मंदिर कहाँ है? गिरवा पहाड़ी उदयपुर के अंदर। गिरवा की पहाड़ियाँ हैं अपने, गिरवा हिल्स, अपने उत्तर पश्चिमी जो उदयपुर है उसमें। ज्योग्राफी में देखिए अपने गिरवा पहाड़ियाँ, है ना, ऊंचाई पे स्थित है मंदिर, इसलिए इसको गिरवा क्षेत्र की वैष्णो देवी बोला जाता है। ठीक है, वैष्णो देवी के जैसे अपन बोलते हैं राजस्थान की वैष्णो देवी अर्बुदा सिरोही में, तो वो ऊंचाई के कारण बोला गया है, है ना, जिसको अधरेश्वर अधर में दिखती है। मैंने बताया था ऊंचाई पे देखते हैं तो ए में देखा था, ऊंचाई पे देखते हैं अर्बुदा देवी तो ऊंचाई में कोई चीज है तो अधर ही दिखाई देती है, तो जैसे हवा में हो अधरेश्वरी ऐसे, ठीक है ना। तो ऊंचाई के कारण राजस्थान की वैष्णो देवी बन जाती है अर्बुदा। ऐसे ही मेवाड़ की या सॉरी अपने गिरवा क्षेत्र की, मेवाड़ भी कह सकते हैं, गिरवा क्षेत्र, मेवाड़ क्षेत्र की जो है वो क्या है, वैष्णो देवी कौन है, वो नीमच माता है ऊंचाई पे, ठीक है। तो मेवाड़ अपने आप में जैसे जो पठारी क्षेत्र है तो इसलिए वो ऊंचाई वाली वैष्णो देवी उधर ही मिलेंगी अपने को, ऐसे, ठीक है ना। तो ऐसे अपन ध्यान रखना। फिर राजस्थान की वैष्णो देवी वो भी उधर ही है, अर्बुदा देवी मेवाड़ की है, वैष्णो देवी मिलेंगी अपने को इधर दक्षिण तरफ की, क्योंकि इधर अरावली की सर्वोच्च शिखर गुरु शिखर इधर ही तो अपने, तो सबसे एरिया ऊंचा वाला भी यही है, ठीक है ना, ये है। तो अब वैष्णो देवी अपने देखा कि ऊंचाई पे स्थित है, तो मेरे को जैसे देखनी है तो मेरे को मेरे को ऊंचाई पे जाना पड़ेगा, तो ऐसे उछलने से थोड़ी दिखेगी वैष्णो देवी, ऊंचे पेड़ पे चढ़ जाओ तो नीम के ऊंचे पेड़ पे चढ़ जाओ तो वैष्णो देवी दिखाई देगी। नीम का ऊंचा पेड़, तो नीम से क्या हो जाएगा, नीमच और उदयपुर, और हो गई राजस्थान की वैष्णो देवी खत्म। मेरा तो काम यही था, लेकिन ढंग से चढ़ना उस पर, नीम के पेड़ पर ढंग से चढ़ना भैया, गिर मत जाना, समझ गए।
चढ़ तो रहे हो, लेकिन वैष्णो देवी दिख जाएँगी, लेकिन ढंग से चढ़ना गिर मत जाना, ढंग से उतरना गिर मत जाना, ऐसे नीमच, ठीक है। तो नीमच, नीम का पेड़, गिर मत जाना, उदयपुर, ठीक है। उदय हो रहा है तुम्हारा वैष्णो देवी के दर्शन से, सभी का हो रहा है तुम्हारा, मेरा भी हो रहा है, मैं भी दर्शन कर लूँगा तो मेरा भी होएगा उदय, ठीक है। और उपनाम क्या है? गिरवा क्षेत्र की वैष्णो देवी। गिर मत जाना तो गिरवा पहाड़ियाँ हैं, गिरवा मत जाना नीमच, ऐसे, ठीक है। तो ये हो गई अपने कहाँ की वैष्णो देवी? गिरवा या मेवाड़ प्रदेश की। और राजस्थान की कौन सी थी? अर्बुदा, सिरोही, ठीक है, ये था। फिर एंड में अपन देखते हैं नागणेची माता। तो नागणेची माता में तो कितनी बार मैं बताऊं यार, मैं तो थक गया बताते बताते। <laughs> तो ये दो नंबर जो देवी देखी थी ना अपन ने, पहले तो चामुंडा फिर नागणेची, अभी बताया था मैंने। राठौड़ वंश की कुल देवी राव दुहड़ ये मूर्ति लाए कर्नाटका से, कर्नाटका में इनको चक्रेश्वरी माता के नाम से जाना जाता है, ऐसे। और नागना गांव बाड़मेर में, बाड़मेर में मंदिर प्रमुख, वहां लाके स्थापित की तो नाम पड़ गया नागणेची माता, ऐसे। और आराध्य देवी जोधपुर के राठौड़ों की वो कौन सी हो गई? वेरी गुड, चामुंडा माता। और चामुंडा माता किन की कुल देवी थी? वेरी गुड, गुर्जर प्रतिहार शासकों की। अब तो छप जानी चाहिए बिल्कुल। तो ये हो गया आपने क्या एन, तो एन में अपन ने क्या क्या देखा? नारायणी माता देखा, देन अपने नकटी माता देखा भवानीपुर, नारायणी माता तो अलवर में, नाइयों की कुल देवी बैसाख पूर्णिमा बरवा डूंगरी में मंदिर, भवानी नकटी माता भवानीपुर जयपुर। और उदयपुर में देखा अपने नीमच माता। नीमच माता मतलब राजस्थान की नहीं, मेवाड़ की, मेवाड़ की या गिरवा पहाड़ियों की, गिरवा क्षेत्र की वैष्णो देवी। तो नीम से गिर मत जाना, ढंग से चढ़ो, उदय हो वैष्णो देवी के दर्शन से। नागणेची माता पता नहीं कितनी बार देख चुके हैं अपन। फिर पी में अपन देखते हैं दो हैं, एक तो पथवारी माता है, एक पीपड़ा माता है। पथवारी माता एक्चुअली का प्रतीकात्मक है, मतलब जैसे गले में अपन उनका जैसे जो पत, प, तांती होती है वो पहन ले गले में, जैसे तांती का मतलब एक धातु नुमा, जैसे धातु की कोई छोटी सी जैसे आकृति बनाई हुई होती है, जैसे चांदी की एक जैसे छोटी सी प्लेट है और उसके ऊपर वो देवता उकेरा हुआ, उसको प्रतीकात्मक बोलते हैं। लेकिन कहीं कहीं इनके मंदिर भी देखने को मिलते हैं, जैसे पथवारी माता का मंदिर अपने भरतपुर में है, जैसे सुजान गंगा जो है ना, सुजान गंगा अपने भरतपुर दुर्ग, लोहागढ़ दुर्ग के चारों तरफ जो एक खाई नुमा है सुजान गंगा, वहां अपने को मंदिर मिलता है। राजेश्वरी मंदिर भी है, वहां देखेंगे अपन राजराजेश्वरी मंदिर भरतपुर में, और वहां ये इनका मंदिर भी पथवारी माता। लेकिन ये प्रतीकात्मक है, मतलब पथवारी माता प्रतीकात्मक है, जो तीर्थ यात्रियों की रक्षक मानी जाती है, पथ पथ में जो रक्षा करे तीर्थ यात्रियों की, तीर्थ तीर्थ यात्रियों की। और दूसरी है पीपाड़ माता, पी से पीपाड़ माता, पी पाड़ है पीपाड़, ये अपने को मिलेंगी कहाँ? जोधपुर में। आ जाओ ओसियां जोधपुर में, ये लो तो ये पीपाड़ माता देख लो यहाँ पे, पीपाड़ माता, पीपाड़ कहाँ है? ओसिया ओसिया ओसिया, ठीक है ना? ओसिया ओसिया, पीपाड़ पीपाड़ माता, ऐसे याद रखो, पीपाड़, पीपाड़ी बोलते हैं पीपाड़ सिटी, पीपाड़ ओसिया, है ना? तो पीपाड़ माता बहुत प्रमुख है। ओसिया, ओसिया बहुत इंपॉर्टेंट शहर है ये, गुर्जर प्रतिहार कालीन सबसे प्रमुख शहर था ये ओसिया। सूर्य मंदिर के लिए जाना जाता है, राजस्थान का भुवनेश्वर बोलते हैं इसको, सूर्य मंदिर के कारण ओसिया, ठीक है ना? अपने तहसील बाकायदा जोधपुर में ही, ठीक है। ऐसे ये हो गए अपने एन एन पी। पी में दो देखी अपने, पथवारी और एक पथवारी माता देखी, और दूसरी अपने क्या देखी पी में, पीपड़ा माता ओसिया जोधपुर। ओके, ये हो गया अपने एन और पी का। अब देखते हैं अपन आर, ठीक है, आर दिख रहा है, आर में टोटल छह आएंगे अपने। एक स्क्रीनशॉट ले लो आर का, खचक ले लिया आर का स्क्रीनशॉट, एक सेकेंड। आओ अब आर में जो टोटल छह देवियां उनको देख लेते हैं अपन, है ना, टोटल छह हैं। अब सबसे पहले वही अपन घड़ी की दिशा के अंदर जैसे देखेंगे, टोटल छह हैं, छह आर में, है ना। घड़ी की दिशा में अपन जैसे देखेंगे ऐसे घड़ी की दिशा में, है ना, क्लॉकवाइज। तो सबसे पहले अपन झुंझुनू के अंदर इधर देखते हैं। झुंझुनू में एक तो है रानी सती, ठीक है, रानी सती, नारायणी देवी, कंदन दास, है ना, तो रानी सती, ठीक है। फिर दूसरी अपन फिर क्लॉकवाइज मतलब सत्तर नंबर पे है रानी सती, फिर इकहत्तर नंबर पे है राज राजेश्वरी अपने भरतपुर में, जो भी मैं बता रहा था। फिर है राज राजेश्वरी अपने बहत्तर नंबर पे जयपुर में। दोनों नाम सेम है लेकिन दोनों अलग अलग हैं। भरतपुर में मंदिर है, जयपुर में मंदिर है। अब पूछा जाए कि राज राजेश्वरी मंदिर कहाँ है, तो ये भरतपुर वाला ज्यादा फेमस है, जयपुर वाला इतना फेमस नहीं है, ठीक है। मतलब आज वर्तमान में जैसे जो जयपुर राज परिवार है, राज राजेश्वरी मंदिर में विजिट नहीं करता है, ठीक है ना, ऐसे, जबकि वहां करते हैं अभी भी भरतपुर में, ठीक है। तो राज राजेश सत्तर नंबर पे, इकहत्तर नंबर पे राज राजेश्वरी और बहत्तर नंबर पे भी राज राजेश्वरी जयपुर, ठीक है। तो सत्तर नंबर पे तो रानी सती, इकहत्तर नंबर पे राज राजेश्वरी, बहत्तर नंबर पे राज राजेश्वरी माता है दोनों। इकहत्तर नंबर तो अपने भरतपुर में है और बहत्तर नंबर अपने जयपुर में है, ठीक है। फिर तिहत्तर नंबर पे अपन रूपक देखते हैं उदयपुर में, रूपक माता, और चौहत्तर नंबर पे देखते हैं रूपा माता बाड़मेर में। तो रूप है उदयपुर 74 में रूपा, ठीक है, ये 74 में रूपा है और ये रूपक है, ठीक है।
रूपा एंड रूपक। अब देखो इनको मिस नहीं करना है, याद रखो, ये छोटे छोटे बस सुम्मिलित में उड़ा देती है नींद। तो रूपक एंड रूपा, रूपक उदयपुर है, ठीक है, रूपक रूपक उदयपुर। तो उदय होने के बाद ही पता चलेगा कि भाई रूप कैसा है, सूरज उदय होएगा उसके बाद ही पता चलेगा ना कि आज दिन का रूप रूप, रूपक कैसा रहेगा रूपक। तो रूपक का पता लगता है उदय होने के बाद, रूपक, दीपक, रूपक, उदय होने के बाद पता लगेगा रूपक है, ठीक है। और रूपा है अपने बाड़मेर के अंदर। फिर है राणाबाई, बहुत प्रमुख, बार बार मैं बोलता हूँ, कई बार ये नाम आया, अभी देखेंगे अपन, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरे आर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है राजराजेश्वरी और राणाबाई, है ना। हरनावा नागौर, हरनावा नागौर राणाबाई, बहुत बार बहुत बार बताया मैंने, आएगा भी। और फिर पिछहत्तर नंबर पर राणाबाई है, और पिछहत्तर ए मैंने यहाँ कर रखा है रेजड़ी खेजड़ी माता, रेजड़ी खेजड़ी, ठीक है। इस क्षेत्र में शेखावाटी क्षेत्र में जो बंसल समुदाय है उनकी कुलदेवी रेजड़ी खेजड़ी, रेजड़ी खेजड़ी, ठीक है ना। ये तो ये झुंझुनू में दो हो गई, रानी सती और रेजड़ी खेजड़ी। तो मैंने रानी सती के साथ नहीं बताया क्योंकि वो सीक्वेंस बता रहा था, सत्तर नंबर पर रानी सती, इकहत्तर राजराजेश्वरी भरतपुर है, है ना। पिछहत्तर नंबर पर राणाबाई और पिछहत्तर ए। तो जैसे आप भी कोई, जैसे मान लो कोई क्वेश्चन पढ़ते हो या कोई नई लोक देवी आती है, आती है, जैसे आएंगी भी नो डाउट, जैसे कोई क्वेश्चन कोई नया बना तो उसमें जो नंबर जिस भी अल्फाबेट में फिट हो रही है ना उनको ए कर देना है, ए बी सी ऐसे। जैसे मैंने गया पिछहत्तर नंबर राणाबाई को दे चुके थे, फिर छिहत्तर नंबर आगे पड़ा हुआ है, तो इनको क्या दें अपन रेजड़ी खेजड़ी माता को, तो पिछहत्तर ए कर दिया अपन ने ऐसे, ठीक है ना। ये झुंझुनू में ही है रानी सती और रेजड़ी खेजड़ी। झुंझुनू चुड़ावा, झुंझुनू में तो अपने रानी सती है, चिड़ावा तहसील के अंदर ये रेजड़ी खेजड़ी है, ठीक है ना। और रेजड़ी गांव है अपने चुरू के अंदर, इधर राजगढ़ तहसील सादुलपुर, राजगढ़ चुरू जो पत्थर का गांव है, अभिशाप के कारण पत्थर ही पत्थर दिखाई देते हैं वहां भूमि पे पूरे ऐसे, ठीक है। तो अब अपन पढ़ते हैं आर के अंदर, आ जाओ। सबसे पहले अपन देखते हैं रानी सती, रानी सती झुंझुनू, है ना। अन्य नाम क्या है इनका? दादी जी, दीदी नहीं है, दादी, बूढ़ी सती हुई ऐसे, बूढ़ी बूढ़ी माँ ऐसे। जाति क्या थी इनकी? अग्रवाल। वास्तविक नाम क्या था? नारायणी देवी अग्रवाल। क्या? नारायणी देवी, नारायणी, ठीक है। पति का नाम तन धन दास, है ना, तन धन दास, कितना अच्छा नाम है देखो, तन धन दास, ठीक है। पति का पति सती हुई ये पति तनधन दास के साथ में, ठीक है। कौन? नारायणी देवी, नारायणी देवी अग्रवाल। पति का नाम तनधन दास, खुद का नाम नारायणी देवी। और ये तन धन में दोनों आ रहे हैं ना, तो ये दोनों नारायणी देवी के हैं, नारायणी नारायणी, ठीक है। और इनका मेला कब भरता है? भाद्रपद अमावस्या को, बी ए, ठीक है। भादवा अमावस्या, भादवा, भाद्रपद, भादवा अमावस्या को इनका।
ठीक है? त्योहार मेले पड़ेंगे तब उसमें भी लिखा हुआ है भादवा अमावस्या। तो सती है रानी सती अमावस्या अंधकार कर गई जग में, है ना? मतलब उनकी जो कमी है वो अंधकार कर गई। इन्होंने तो बहुत प्रकाश दिया। आज भी जैसे आप रानी सती मंदिर में जाके देखो, नारायणी देवी मंदिर जिनको, जिसको आज वर्तमान में बोलते हैं, रानी सती नाम नहीं है इस मंदिर का। रानी सती नाम से आज कर दिया नारायणी देवी मंदिर, क्योंकि मंदिर बना रखा आपने सतियों का तो इसका मतलब तो आप तो महिमा मंडन करते हो। आज आप भी, आज भी प्रेरित कर रहे हो जनता में कि सती होनी चाहिए, है कि नहीं है? मंदिर बनने से ऐसे। मेरे से तो खुद पूछा था ये यूपीएससी में इंटरव्यू में, आईएएस के इंटरव्यू में, कि बताओ राजस्थान में जैसे सती है तो वहाँ तो मंदिर बना हुआ है तो सती को महिमा मंडन होता है, तो ऐसा क्यों है? तो बताया था नाम चेंज है मैम। सती होना तो एक पक्ष था, लेकिन समाज में आज वो मंदिर बहुत कुछ करता है, खासतौर पर शिक्षा के क्षेत्र में। फ्री मैथ चलता है, फ्री शिक्षा देते हैं लोगों को, है ना? तो आज अपने को सती दिखता है महिमा, आज मतलब कि गरिमा के विरुद्ध है। उस समय आप जैसे देखो कितना दुख या एक दर्द सहन करके वो महिला सती होती थी होगी। तो ऐसा नहीं था कि भाई उन्होंने डिप्रेशन में आके अपनाया उस कृत्य को, वो तो एक आत्मबल का प्रतीक था अपने गौरव को सम्मान के लिए ऐसे, और उससे पॉजिटिविटी आती थी लोगों के अंदर, अन्य जैसे देखते थे कि हाँ बिल्कुल। फिर जब आधुनिक भारत आया, वो मध्यकालीन समय था, आधुनिक समय आया, तो अब वर्तमान लॉ के हिसाब से वो चीज आप को मानव के अगेंस्ट में लगती है ऐसे, ठीक है ना। तो, तो समय समय की बात थी, और आज वर्तमान में नारायणी देवी नाम है, उस मंदिर का नाम नारायणी देवी है। तो तंदन दास नारायणी देवी और भाद्रपद अमावस्या ये अपन को रानी सती से ध्यान में रखना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखते हैं अपन राज राजेश्वरी माता, लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर में इनका मंदिर, ठीक है। प्रमुख मंदिर कहाँ है? लोहागढ़ दुर्ग। ये लोहागढ़ दुर्ग वही दुर्ग है जिसको अंग्रेज जीत नहीं पाए कभी भी। लॉर्ड लेक, रंजीत सिंह, भरतपुर की हिस्ट्री में सारा है, वीडियो पर रखा हुआ है, प्लेलिस्ट में देखो। फिर यहाँ पे अपन जैसे देखते हैं कि लोहागढ़ दुर्ग में अपन गंगा माता का मंदिर भी देखते हैं लोहागढ़ दुर्ग में ही, ठीक है। राज मतलब राज राजेश्वर मंदिर तो है ही लोहागढ़ दुर्ग में, लोहागढ़ दुर्ग मंदिर के पास अपन गंगा माता मंदिर भी देखते हैं। और जैसे मैंने बताया था, पीछे अपन ने देखा था ना क्या, पथवारी देवी जो पथ तीर्थयात्रियों के रक्षक, उनका मंदिर भी है, ठीक है। ये कुल देवी किन की है? ये जाट जाति की है ना, सिनसिनीवार जाट जो है, जाट जाट जाति जो उदयपुर में जैसे अपने महाराजा सूरजमल हुए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट जाट जाति के प्लेटो, ऐसे महाराजा बदन सिंह बहुत इंपॉर्टेंट हुए हैं, जिनका मतलब मुगल बादशाह भी उनसे डरते थे लास्ट में, जैसे औरंगजेब जैसे शासक थे वो पानीपत के युद्ध में अहम रणनीतिक भूमिका निभाई, अंग्रेज डरते थे ऐसे। तो इनके शौर्य के ऊपर जैसे कहावत भी क्या है, आठ फिरंगी नौ गोरा, है ना। फिरंगी का तो मतलब वही जो भारतीय सैनिक जो अंग्रेज़ी सेना में भर्ती हो गए तो आठ फिरंगी, नौ गोरा। दुर्ग की दीवारा पे लड़े जाटा का दो छोरा। तो दो प्रमुख जाट सैनिक जो आठ फिरंगी और नौ गोरों पे भारे पड़ रहे हैं, दुर्ग की दीवारों पर लड़े जाटा का छोरा। मतलब आठ फिरंगी, नौ गोरा दुर्ग की दीवारों पर लड़े जाटा का दो छोरा। तो इससे अंदाज़ा लगा लो आप जाट समुदाय का, शौर्य बल का और जो एक मतलब सनातन धर्म को बचाने में जो उन्होंने भूमिका निभाई, बहुत ही महत्वपूर्ण। पानीपत के युद्ध में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, खासतौर तृतीय पानीपत के युद्ध में। ऐसे। ठीक है, ये चीज़ है। तो ये अपन ने जैसे देखा राज राजेश्वरी राज राजेश्वर माता का मंदिर लोहागढ़ दुर्ग के पास में। अब ये जो मैप बना हुआ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये है, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये भरतपुर वाले में मैंने दिखाया था आपको। ठीक है ना? देखो ये क्या है इसमें, ये जो, ये तो है अपना लोहागढ़ दुर्ग लोहागढ़ दुर्ग। और ये जो आप ब्लू के अंदर जैसे देख रहे हो ना, ये पानी से घिरा हुआ दुर्ग है ये, पानी से घिरा हुआ, जल दुर्ग है एक तरह से, जैसे गागरोन दुर्ग तो जल दुर्ग है ही, आहू और काली सिंध नदियों के बीच में। दूसरा प्रमुख जो जल दुर्ग है राजस्थान का, वो ये है अपने कौन सा, भरतपुर दुर्ग, जिसको लोहागढ़ दुर्ग बोलते हैं। ठीक है, अब ये पूरा बीच के अंदर से देख रहे हो, व्हाइट के अंदर ये तो महल है सारे यहाँ, और ये बाहर ये खाई से घिरा हुआ है, जिससे कि दुश्मन इसको खाई पानी से भरी रहती है, जिससे कि दुश्मन इसको आसानी से जीत नहीं पाए। और इस इस जो नहर है, इसको अपन बोलते हैं सुजान गंगा। क्या बोलते हैं? सुजान गंगा नहर बोलते हैं ये, सुजान गंगा, यहाँ हिंदी में लिखा हुआ है। सुजान गंगा, कौन सी गंगा? सुजान गंगा। और गंगा माता का मंदिर भी है यहाँ, महल के इस परिसर में, ये गंगा माता का मंदिर ही है, गंगा माता, ये जो लिखा हुआ मंदिर। ठीक है, फिर ये देखो माँ राज राजेश्वरी मंदिर, ये यहाँ दुर्ग के अंदर, मतलब दुर्ग की पेरिफेरी के अंदर राज राजेश्वरी मंदिर। और ये देखो पथवारी माँ, ये पथवारी माँ लिखा हो ना, P A T H W R है, पथवारी माता का मंदिर, वही पथ में जो रक्षा करती है लोगों की, पथवारी माता। ठीक है, ये पथवारी माता मतलब तीर्थ यात्रियों की रक्षक होती है पथवारी माता, आप लिख लो, तीर्थ यात्रियों की रक्षक। पी में आया था पीपाड़, पीपाड़ तो क्या था अपन पीपाड़ी, पीपाड़ ओसियां है ना। और पथवारी माता तीर्थ यात्रियों की रक्षक, जो आप जैसे तीर्थ यात्रा पर जा रहे हो तो पथ में आपकी कौन रक्षा करेगा? पथवारी माता रक्षा करेगी। पथवारी, पथ में जो रक्षा करे पथवारी। ठीक है, तो ये अपना लोहागढ़ दुर्ग दिखा दिया, सुजान गंगा नहर दिखा दी, राज राजेश्वरी मंदिर दिखा दिया, पथवारी माता का मंदिर दिखा दिया, और ये गंगा माता का मंदिर भी है। ठीक है, और लोहागढ़ दुर्ग ये पूछा जाता है, जूनागढ़ दुर्ग बीकानेर, लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर। ऐसे किस नहर से घिसा हुआ, घिरा हुआ है? अपने सुजान गंगा नहर से। और जलदुर्ग का ये एक एग्जाम्पल है। ठीक है, ऐसे अपन को ध्यान में रखना है। तो ये हो गया, ये तो राजराजेश्वरी माता, माता अपने भरतपुर वाली। फिर बेहतर नंबर पे राजराजेश्वरी मंदिर अपने जयपुर में भी है।
ठीक है ना? तो इसमें देखो ये लिखा हुआ है मानबाग की पहाड़ी, मानबाग की पहाड़ी एक्चुअली जल महल के पीछे है ये, कि विजय विजय मानबाग की पहाड़ी पर विजय की देवी राज राजेश्वरी, विजय होता है ना, राज राजेश्वरी तुम्हारा राज बना रहे जीतने के बाद, कि देवी राज राजेश्वरी देवी देवी के सभी देवता एक रंग के वस्त्र धारण करते हुए, ये देखो सभी देवता सब पीले रंग में है है ना, मतलब ये सूर्य भगवान, मतलब ये तो देवी है मेन, अष्टभुजाधारी राज, ये पीले वस्त्र में, गणेश जी पीले वस्त्र में, सूर्य भगवान पीले वस्त्र में, सभी एक ही रंग के वस्त्र में, ये अपने राज राजेश्वरी, ठीक है ना। तो ये मंदिर सत्रह सौ अस्सी में बनाया था प्रताप सिंह ने, ये वही है जिन्होंने हवा महल बनाया, प्रताप सिंह सत्रह सौ अस्सी में बनाया, ठीक है ना। युद्ध लड़ा था उसमें विजय मिलने के बाद ऐसे, ठीक है। और वर्तमान में जैसे अभी पॉपुलर नहीं है, उसका मैंने आपको जैसे देखो क्या बताया था, देखो इसमें देखो ये रहा, ये देखो तो सवाई प्रताप सिंह का बनाया हुआ मंदिर है सत्रह सौ अस्सी में। ये देखो मंदिर महंत मदनपुरी गोस्वामी बताते हैं कि पूर्वजों के बताए अनुसार मंदिर बनने के बाद एक बार सवाई प्रताप सिंह और एक बार मानसिंह द्वितीय, महारानी गायत्री देवी जी का हस्बैंड मानसिंह द्वितीय आए थे, लेकिन अब पूर्व राज परिवार का, अब पूर्व राज परिवार से कोई नहीं आता। ये ठीक है, इसलिए बता रहा हूं कि अगर राज राजेश्वरी मंदिर पूछा जाता है मंदिर कहाँ है, तो भरतपुर ही उसका आंसर है, ना कि जयपुर। हाँ, ये पूछ ले कि राज राजेश्वरी मंदिर भरतपुर के अलावा कहाँ मिलता है, तो ये अपने को मिलता है जयपुर में। और जयपुर में कहाँ है देखो, ये देखो जूम करके मैं दिखा देता हूँ आपको। ये ये जो ब्लू में जैसे आप देख रहे हो ना, ये तो है जलमहल, जलमहल, ये तो आमिर मार्ग, ये जलमहल है, ठीक है ना। मतलब ये दिशा मैं बता देता हूँ, ये तो अपने नॉर्थ है, ये साउथ है, ये अपने वेस्ट है, ये ईस्ट है। चारों दिशाओं की जानकारी जो, चारों दिशाओं की जानकारी जो घटना अपने को देती है उसको अपन क्या बोलते थे, न्यूज बोलते थे ना, न्यूज समाचार, N E W S news, news, N E W S news. तो चारों दिशा आती है ना, north east west south news, ठीक है ना। तो ये इस तरफ, तो ये झील के इधर यूं जैसे आप जाते हैं, ये पीछे की तरफ जो इधर आ, जाता है अपने जवा रामगढ़ की तरफ पीछे से जो रास्ता है, ये नक्की झील, नक्की झील क्या रे जल महल, ठीक है ना। इधर से खड़े होकर अपन देखते हैं जल महल, ये बना हुआ जल महल, ये मानसागर झील बोलते हैं इसको, ठीक है ना। और मानसागर झील, ये राज, श्री राज राजेश्वरी मंदिर, ठीक है ना, ये मानसागर, ठीक है ना। और ये, और ये देखा, ये मानबाग, ये लिखा हुआ मानबाग, मान सिंह से मानबाग, मानबाग, ठीक है, मानबाग, मानबाग में स्थित है ये ऐसे। ये संकट मोचन हनुमान जी का मंदिर है, बिल्कुल मेन रोड पे जाते हैं तो लेफ्ट हैंड पे पड़ता है। ये मेन रोड है वो जयपुर वाली, जो इधर चौपट से जो आती है ना अपने बड़ी चौपड़ अपने आमेर की तरफ से जो आती है अपने सुभाष सर्किल से, ये तो वो रोड है जो आगे कनक घाटी में जाती है। और ये इधर पीछे वाली ये जो दिल्ली बाईपास है अपने ट्रांसपोर्ट नगर गलताजी होते हुए जो आती है, चंदवाजी में आके दोनों ही मिल जाती हैं आगे जाके।
तो ये जलमहल है ऐसे ना, मानसागर झील, मान बाग, ऐसे। और यहाँ पे है श्री राजेश्वरी राज राजेश्वरी माता का मंदिर। समझ गए? ऐसे है ये। ओके? तो ये देखा अपने राज राजेश्वर मंदिर, ये एक अक्टूबर 2022 के अखबार की क्लिपिंग है। ठीक है? फिर अपन नेक्स्ट देखते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं अपन, आपको हम आप देखते हैं रूपक। रूपक रूपक तो उदयपुर में है। बस उदयपुर ही ध्यान रख लो, रूपक का और कोई ध्यान नहीं है। ध्यान रखने वाली बात रूपक। रूपा देवी अपन बाड़मेर के अंदर देखते हैं। ठीक है ना? माला जाल, रूपा का माला मा, माला जाल है ना? रूपा माला जाल ठीक है बाड़मेर में। और ये किसकी देवी है? बरसात की। तो बरसात जब आती है तो रूप ही बदल देती है कि नहीं बदल देती है? ठीक है ना? मतलब धरती का रूप ही बदल जाता है बरसात की देवी रूपा बाड़मेर माला जाल। ठीक है? समझ गए? बरसात की देवी रूपा देवी ये सुमिलित मिलेगा क्वेश्चन। फिर इंपॉर्टेंट सबसे इंपॉर्टेंट पूरे आर में क्या? राणाबाई। राणाबाई का मंदिर कहाँ है? हरनावा नागौर हरनावा नागौर में। और जो सबसे विशेष है इनका, सबसे विशेष का कुंवारी सती हुई है एकमात्र, है ना? कुंवारी सती हुई है। कुंवारी का मतलब शादी नहीं करी। और घेवर माता अपन ने पढ़ा था, वो क्या? शादी तो हुई थी, लेकिन बगैर पति की, बगैर पति के वो सती हुई थी। मतलब ऐसा नहीं था कि पति की चिता के ऊपर वो बैठी ठीक है ना? तो बिना पति के सती होने वाली घेवर माता, राजसमंद राजसमंद झील याद करो आप। ठीक है ना? घेवर मैंने मनाई थी, दिखाया था मैंने। और राणाबाई कुंवारी सती हुई मतलब शादी नहीं हुई है, ऐसे। ठीक है? ये है। बिना शादी हुए जो सती हुई, ये है कौन? राणाबाई। तो देखो, राणा रणबांकुरा तो कुंवारा ही शहीद होता है ऐसे। तो ये एकमात्र ऐसी, बिना पति के भी एकमात्र घेवर माता, कुंवारी सती हुई एकमात्र राणाबाई। ठीक है ना? मेला कब है इनका? भाद्रपद शुक्ल त्रयोदशी। ठीक है ना? ये जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये एकमात्र संयोग है कि इस देवी का भी आज ही अपन देखते हैं जो मेला आ रहा है, किस पे? भाद्रपद शुक्ल त्रयोदशी का। ठीक है ना? तो बी एस तेरह ये अपन को ध्यान में रखना है। भाद्रपद शुक्ल त्रयोदशी। ठीक है, बी एस तेरह, हरनावा नागौर। तो ये है राणाबाई की बात, खास इंपॉर्टेंट हरनावा नागौर। ठीक है ना? ये चीज़ है। तो काफ़ी राणाबाई का पहले भी दो तीन बार ज़िक्र आ चुका है, अब तो ज़्यादा टाइम लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा मुझे ध्यान है। फिर नेक्स्ट देखते हैं पिछहत्तर ए में अपन झुंझुनू के अंदर ही रेजड़ी खेजड़ी माता। क्या? रेजड़ी खेजड़ी। रेजड़ी रेजड़ी खेजड़ी, आर के जैसे होता है रेजड़ी खेजड़ी। मंदिर कहाँ है इसका? काजड़ा चिड़ावा झुंझुनू में, है ना? चिड़ावा तहसील में, चुरू की तरफ़ ऊपर काजड़ा चिड़ावा में, बिल्कुल चुरू बॉर्डर पे है ये। काजड़ा गाँव है, चिड़ावा तहसील है झुंझुनू के अंदर। और ये कुल देवी है किन की? बंसल जाति की। शेखावटी में और जो महेंद्रगढ़, नारनौल, हरियाणा के क्षेत्र में बंसल जो समुदाय है, उनकी कुल देवी है। कौन सी माता? खेजड़ी रेजड़ी, या रेजड़ी खेजड़ी, आर के, रेजड़ी खेजड़ी। ठीक है?
काफ़ी फ़ेमस है। अब देखो, रेजड़ी खेजड़ी है ना तो ये जो है ना, ये रेजड़ी ये रेजड़ी गाँव है। मतलब रेजड़ी खेजड़ी माता का मंदिर तो देखो झुंझुनू के अंदर है। एक मिनट रुको। रेजड़ी खेजड़ी माता का मंदिर तो झुंझुनू चूरू के अंदर है, लेकिन एक ये रेजड़ी गाँव है। ये देखो। रेजड़ी खेजड़ी माता का मंदिर जो है ना, ये माता का मंदिर, माता का जो ये मंदिर है ना, मंदिर तो अपन को झुंझुनू मिलता है चिड़ाओं में, लेकिन ये कि रेजड़ी गाँव है, ठीक है, जो सादलपुर गाँव रेजड़ी जो गाँव है सादलपुर कस्बे में राजगढ़ तहसील में चुरू में पड़ता है है ना, सादलपुर राजगढ़ तहसील में चुरू में, और इस रेजड़ी गाँव को पत्थर का गाँव बोलते हैं। तो जैसे फ़ोटो देख रहे हो आप, ये ऐसी, ये रेजड़ी गाँव की फ़ोटो है, तो ऐसे यहाँ ज़मीन पे पत्थर ही पत्थर दिखाई देते हैं यहाँ, बिल्कुल वीरान। तो ऐसे बोला जाता है कि यहाँ बेटी ने एक बार अभिशाप दे दिया था, ठीक है ना, तो उसके बाद ये ज़मीन पूरी पत्थर ही हो गई। मतलब यूँ था कि बेटी अपने ससुराल में थी, ठीक है, फिर जैसे प्रेगनेंसी डिलीवरी के बाद उसने अपने पियर पियर जो था ना, उस लड़की का जो पियर था वो ये जो पथरीली भूमि ना यहाँ था, तो ये गाँव है रेजड़ी, और रेजड़ी जो था उस लड़की का पीहर था, मतलब मूल घर था पीहर, ठीक है ना। तो डिलीवरी के बाद जो चूँकि अपने ससुराल में थी, ससुराल से वो अपने घर वालों से मतलब पीहर पक्ष से घी मंगवाती है, मतलब सासू माँ से झगड़ा हो गया तो उन्होंने अपना घी नहीं लिया, सासू माँ का घी खाने से मना कर दिया, तो अपने घर से घी मंगवाया, मतलब अपने पीहर रेजड़ी से, रेजड़ी गाँव से। तो फिर पीहर से भाई लेके गया, लेकिन भाई ने क्या किया, ऊपर घी था, नीचे उसमें गोबर भरा हुआ था, देख लो आप। तो फिर वो जो लेडी थी, वो लड़की थी, वो बहुत ज्यादा नाराज हुई अपने पीहर पक्ष से और बोला कि जाओ अब तुम्हारे पशु पक्षी इंसान इंसान सब पत्थर बन जाएँगे। तो फिर रेजड़ी गाँव में सब कुछ पत्थर बन गया पीहर पक्ष के अंदर ऐसे। तो आज भी जैसे वहाँ कई मंदिर ऐसे हैं, कई पत्थर ऐसे हैं जो जानवरों की आकृति में लगते हैं, तो जो जानवर जो थे जैसे श्राप दिया तो जानवर पत्थर बन गए। कई पत्थर आदमी की शेप में दिखाई देते हैं, तो जितने भी आदमी खड़े हुए थे वो सब पत्थर बन गए। तो जैसे ये देख रहे हैं अपन, हो सकता है कि यहाँ जैसे आदमी झुंड के रूप में खड़े हो तो पत्थर बन गए रेजड़ी गाँव में, इसको बोलते हैं पत्थर का गाँव। क्या है, सादलपुर तहसील का एक ऐसा गाँव है जो सैकड़ों साल पूर्व पत्थर के खंडरों में तब्दील हो गया था और आज भी, परंतु आज भी आबाद है। किंवदंती के अनुसार एक बेटी के श्राप से यह गाँव पत्थर का बन गया था। तहसील मुख्यालय से करीबन 60 किलोमीटर दूर, मतलब तहसील तो क्या है राजगढ़ और कस्बा है सादलपुर, साठ किलोमीटर दूर रेजड़ी गाँव तहसील से एकमात्र तहसील से एकमात्र लावा निर्मित ग्रेनाइट पहाड़ी के पास बसा हुआ है। मतलब यहाँ ग्रेनाइट पत्थर कंपेटिवली ज्यादा है, ठीक है। पहाड़ी की शक्ल में उजड़ा हुआ प्राचीन रेजड़ी गाँव पत्थर की सूरत में आज भी अपने इतिहास की गवाही दे रहा है। जानकारों के मुताबिक गाँव की एक विवाहित बेटी है ना, गाँव की एक विवाहित बेटी है ना, गाँव की थी, तो इसका रेजड़ी गाँव क्या था, पीहर था रेजड़ी गाँव।
है ना, गाँव की एक विवाहित बेटी ने अपने पुत्र जन्म के समय भाई से शुद्ध देसी घी मंगवाया था। उसने अपनी सास की ओर से जमाए गए घी को खाने से इंकार कर दिया। भाई घी लेकर बहन के पास घर आया तो ऊपरी भाग में घी था, लेकिन नीचे भाग में गोबर भरा हुआ था। तो बहन ने बोला कि जाओ, अब तुम सारे पत्थर में बन जाओ, तुम सब गोबर समान हो, मेरे किसी भी काम के नहीं हो, तुम पीयर पक्ष वालों जाओ तुम। मैं मेरी अब सास जैसे मेरी अभी तक तो नहीं बनती थी, लेकिन अब मैं बनाने लग जाऊँगी। ऐसे, ठीक है। तो ये रेजड़ी गाँव है, है ना। और थोड़ा इसमें नीचे कुछ है, और फिर तो ऐसा आ गया, है ना। ये रेजड़ी गाँव है। तो आपने देखा कि रेजड़ी खेजड़ी माता तो कहाँ है? वेरी गुड, अपने काजड़ा गाँव, काजड़ा गाँव झुंझुनू के अंदर रेजड़ी खेजड़ी माता। और रेजड़ी जो गाँव है, जो पत्थर का गाँव है, वो सादलपुर राजगढ़ चूरू के अंदर। समझ गए? तो ये थी अपनी आर के अंदर जो अपन ने पढ़ी, ठीक है। आर में आ जाए एक बार, ये मैप में आ जाए। तो जैसे अपन ने मैप में आर में जैसे क्या देखा, रानी सती देखा, फिर रेजड़ी खेजड़ी माता झुंझुनू में, ठीक है, फिर राज राजेश्वरी। वैसे अगर क्रम से चले तो सत्तर नंबर पे रानी सती, इकहत्तर पे राज राजेश्वरी भरतपुर, बहत्तर पे राज राजेश्वरी जयपुर, तिहत्तर पे रूपक, चौहत्तर में रूपा बाड़मेर, पचहत्तर में राणाबाई हरनावा नागौर, एकमात्र वेरी गुड कुमारी सती हुई। रणबांकुरे तो कुमारी सती होते हैं, हरनावा नागौर। और फिर पिछहत्तर में देखा रेजड़ी खेजड़ी माता अपने बंसल समुदाय की कुलदेवी चिड़ावा तहसील, रेजड़ी रेजड़ी खेजड़ी चिड़ावा तहसील झुंझुनू के अंदर। और रेजड़ी गाँव सादलपुर राजगढ़ चूरू के अंदर, पत्थर का गाँव रेजड़ी गाँव। समझ गए? अब देखो क्या इसमें देखो, जैसे ये राणा बाई है ना, इधर तो सत्तर नंबर पे तो है रानी सती, रानी सत्तर नंबर पे तो है रानी, और पिछहत्तर पे राणा, तो राणा रानी पास पास ही है कि नहीं है? ऐसे है ना, ऐसे। तो ऐसे आप इसको ध्यान में रख लो, काफी इंपॉर्टेंट चीज है, आपको अच्छा समझ में आएगी। ओके, ये था आर हो गया, आर देखा अपन ने। अब देखते हैं अपन एस, ठीक है ना, ये एस आ गया। एस में कंपेरेटिवली काफी मैटर है, काफी है, सौ पंद्रह जैसे माता है ये आएँगी। वैसे ये काफी बड़ी होगी, चलो है ना, चलो ड्यूरेशन हो रहा है। अब एस देखते हैं अपन नेक्स्ट फाइल में, कहीं नहीं जा रहा, जल्दी आ रहा हूँ। ओके, एस देखते हैं। ओके, रिवीजन करो।